इस वक्त बड़ी खबर आ रही है तमिलनाडू की सीम जैललता की हालत बेहत नाजुक बनी हुई है और पीटी आई के हवारे से खबर है कि पार्टी हेट कौटर पर जंडा पार्टी का जो है वो जुका दिया गया है अस्पताल के बाहर समर्थकों की भारी भीड है और जैललता की हालत काफी नाजुक बनी हुई है भारी पुलिस बल इस वक्त आप देख सकते हैं तस्वीरों में अस्पताल के बाहर तैनाद किया गया है और जैललता की हालत बेहत नाजुक बताई जा रही है लेकिन पीटी एडियम के हेड़कौर्टर पर पार्टी का जो ऑफिशल फ्लैग है उसको जुका दिया गया है अस्पताल के बाहर लोगों की काफी भीड है जया ललता समर्थकों की काफी भीड है और पीटी आई के हवाले से खबर तो यह भी है कि वहाँ तोड़ फोड़ भी हुई है अस्पताल के बाहर पुलिस की तैनाती देखने की गई है भारी संख्या में पुलिस के करीब पांच हजार जवान वहाँ पर तैनात हैं अपोलो हॉस्पिडल के बाहर जहां पर इस वक्त जैदलता हैं एडमिट और उनकी हालत काफी नाजुक बनी हुई है तस्वीर हैं अपोलो अस्पताल के बाहर से जहां पर जैदलता एडमिट हैं और उनकी हालत काफी नाजुक बनी हुई है तो लगतार खबर आ रही है अपोलो अस्पताल में तमिलनाडू की सियम जैदलता का इलाज चल रहा है इस बीच कल देर रात उन्हें हार्ट अटैक पड़ा ये ख खबर आई थी उन्हें लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया है हालत नाजुक बनी हुई है लंडन के डॉक्टर्स से उनके बारे में कंसल किया गया है अपोलो के डॉक्टर्स ने उनके उनकी हालत के बारे बुल्टिन भी जा रही किया कि उनकी हालत नाजुक बनी हैं पुलिस के जवानों की भारी तैनाती की गई है ए आई डी अमके के सभी सांसदों को दिल्ली से बुला लिया गया चिन्नई वापस पार्टी हेटकॉर्टर पर पार्टी का जंडा जुका दिया गया है और कुछी दिर में अगले कुछ मिनट्स में हो सकता है अपॉलो अस्पताल की तरफ से कोई मेडिकल बुलिटिन जारी हो जैललता की हालत को लेकर तस्वीरे देख सकते हैं लोग वहाँ पर थोड़े से हिंसक हो गए थोड़े से गुस्सा में हो गए और वहाँ पर आप देख सकते हैं पॉलिस ने उनको कंट्रोल करने की कोशिश की है लेकिन जया समर्थकों का अब हुजूम इस वक्त अस्पताल के बाहर लगा हुआ है बाद उन्हों एडमिट कर आए गया हॉस्पिडल में और जलेलता को देखने केंद्र के तमाम मंत्री और राजनितिक पार्टियों के बड़े नेता उनसे मिलने हस्पताल पहुँचे आज वाई को भी पहुँचे उनसे मिलने इससे पहले तमिलाडु के राजपाल भी वहा उन्होंने जलता की हालत जानी थी केंद्र से लगातार केंद्रे स्वास्थ मंत्री जेपी नडडा जलता की हालत के बारे में जानकारी ले रहे हैं उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को उनकी हालत की जानकारी दी और प्रधान मंत्री ने उनकी सेहत जल्द अच् झाल झाल झाल